आप सभी का स्वागत करता हूं आज मैं फिर से आप लोगों के लिए स्टेटिक जी के 25 महातपूर कोश्चन लेकर आया हूं और सभी कोश्चन बहुत ही महातपूर है और अंत में एक बहुत ही महातपूर कोश्चन लगा हुआ है तो चलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहे हैं और ये रहा आपकी स्क्रीन पर आज का हमारा पहला प्रश्ण साइबेरियन आइबैक्स क्या है जी हाँ साइबेरियाई आइबैक्स क्या है जल्दी जल्दी उतर दीजे ए पहाड़ी सेर बी पहाड़ी हीरं सी बड़ी और भारी बकरियां सी एक प्रकार का घोड़ा जल्दी जल्दी उतर दीजे Siberia Ibex क्या है बिल्कुल बिल्कुल C is the right answer बड़ी और भारी वकरियां को Siberia Ibex के नाम से जाना जाता है C is the right answer Next question आर्की पिलेगो क्या है A. दिपो का समूस रिंखला संगया संग्रा B. भूमी और समुद्र का मिलान C. एक वस्तुकार का बैकुंठ D. एक प्रकार का चर्च जल्दी जल्दी उतर दीजिए आर्की पिलोगो क्या है जल्दी जल्दी बताइए बिल्कुल बहुत अच्छे जी हाँ बिल्कुल एजदा राइट एंस्वर दिपो का समूस रिंखला संग्रा को आर्की पिलोगो कहा जाता है ठीक है ओके नेस्ट कोश्चन प्लैनेट नाइन प्लैनेट नाइन क्या है प्लैनेट नाइन क्या है A. धूमके तो आकास गंगा में एक ग्रह B. एंड्रो मेडा आकास गंगा में एक ग्रह C. एक ग्रह जहां स्टार वर्क्स हुई थी स्टार वार्स हुई थी और अपसंडी बाहरी सौर पढाली में प्रस्तावित एक बड़ा बरफीला ग्रा जल्दी जल्दी बताईए क्या है प्लेनेट नाइन बिल्कुल बहुत अच्छे बिल्कुल D is the right answer बाहरी सौरपडाली में प्रस्तावित एक बड़ा बरफीला ग्रा है इसे प्लेनेट नाइन के नाम से जाना जाता है नेस कोशचन मधुबनी कला क्या है? कहानी कहने की कला B गुजराइट की कला C बिहार में प्रचलित लोग कला दी सहाध निकालने की कला जल्दी जल्दी उतर दीजे मधुबनी कला क्या है बिल्कुल बहुत अच्छे बहुत अच्छे जिन लोगों ने पढ़ा है बहुत अच्छा एंस्वर दे रहे भई में जल्दी जल्दी उतर दीजे कहां पर स्थित स्थित है में मिलकुल बहुत अछे 1750s केन्य मासाई मारा नेशनल डीरव केन्या में इस्थित स्थर अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो दो वीडियो को लाइक कर दीजे चलिए अगले प्रश्मे में चलते जन्वरी 1610 में गैलीली द्वारा की गई खोज में गैलीलियन के चंद्रमाओं की संक्या कितनी है जनवरी 1610 में गैलीली ओ गैलीली दौरा की गई खोज में गैलीलियन के चंध्रमाओं की संख्या कितनी है A2, B3, C4, D5 जल्दी जल्दी बता दीजे कितनी है बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छे, C is the right answer 4 है सीजदा राइट एंसर जनवरी 1610 में गैलीली ओ गैलीली दौरा की गई खोज में गैलीलियन चंद्रमाओं की संख्या चार है ओके नेश कोश्यन सत्त में जैते का अर्थ क्या है जी हाँ सत्त में जैते का अर्थ क्या है जल्दी जल्दी बताइए सत्मेयो जैते का आर्थ क्या है बिल्कुल बहुत अच्छे A is the right answer सत्मेयो जैते का आर्थ है सत्मेयो जैते का आर्थ है A is the right answer Next question स्वदेशी क्या है भारत में निर्मीत वह सामागरी जो भारत में उत्पादित हुई है B बिदेशी भूम में निर्मीत वह सामागरी जो बिदेशी है C एक चर्खा की रूई काटने के लिए प्रयोग किया जाता है और आप्षन D option D कपास से बना देश का जंडा जल्दी जल्दी बताइए सोदेशी क्या है बिल्कुल बिल्कुल सोदेशी का तातपर है is the right answer सोदेशी का तातपर है भारत में दिर्वीत वह समागरी जो भारत में ही उत्पादित की गई और्थाद किसी भी देश की समागरी जो उसी देश में उत्पादित की गई हो उसे स्वदेशी के नाम से जाना जाता है नेस्ट कोश्चन डिब्रू साइखोवा डिब्रू साइखोवा ना मेरी और औरंग नेशनल पार्क ये सभी किस राज में इस्थित हैं ये सभी किस राज में इस्थित हैं डिब्रू साइखोवा ना मेरी औरंग नेशनल पार्क ये सभी किस राज में इस्थित हैं यह बिलकुल बिलकुल अगर पकड़ रहे हो बहुत आसान से हैं बिलकुल बिलकुल में ळाय यहे राइट अंसर असम में है देखो डिबरू डिबरू साई खोवा आप यहीं से पकड़ अर्था डिबरू कर गढ़ कहां है असम में है ठीक है तिसलिए असम्राज से संब्नित हो सकता है तो डिबरू साई खोवा नमेरी और औरंग нос्वार्ग यह टीनों असम्राज बाज में स्तित हैं B is the right answer next question अंजल इला मेनन अंजल इला मेनन कौन है ये भारती नेता है B भारत नाटम नर्थकी है C भारती महिला कलाकार है D लोग प्री संगीतकार है जल्दी जल्दी उत्तर बताएए कौन है अंजल इला मेनन कौन है बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छे C is the right answer C is the right answer भारती महिला सला कलाकार है अंजल इला मेनन जो है भारती महिला कलाकार है C is the right answer जल्दी जल्दी बताएए बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छे बिल्कुल C नासिक में भारती मुद्रा के नोड जो है और नासिक में मुद्रित किये जाते हैं नेश कोशन पंच तंत्र दंत कथाएं किसके द्वारा रचित मानी जाती हैं जल्दी जल्दी बता दीजिए बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छे B is the right answer विश्रु सर्मा ठीक है B is the right answer पंच तंत्र दंत कथाएं यह सब जो रचनाएं हैं यह विश्रु सर्मा जी की हैं B is the right answer नेश कोशन 2015 में डाट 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 जीनस होमो की एक नई प्रजाद की खोज राइजिंग स्टार केड़ सिस्टम क्रेडल आफ हैमन काइड दच्छड अफरीका के दोना लेडी चैमबर में की गई 2015 में डाट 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 जीनस होमो की एक नई प्रजाद की खोज राइजिंग स्टार केड़ सिस्टम क्रेडल आफ हैमन काइड दच्छड अफरीका के दोना लेडी चैमबर में की गई आप्सन है ए होमो नलेडी बी होमो इरेक्ट सी होमो हैबिलिस डी होमो रुडोल फिस जल्दी जल्दी बताईए बिल्कुल बिल्कुल बहुत कम लोगों का कोश्चन सही हो रहा है भाई चलो हम बता देते हैं आपको एज दा राइट अंसर होमो नलेडी 2015 में होमो नलेडी जीनस होमो की एक नई प्रजाद की खोज गई गई इसे राइजिंग स्टार के सिस्टम क्रेडल आफ हमन काइंड दच्छिड अफ्रीका के दोना लेडी चेमबर में की गई थी नेश कोश्चन रेलवे की दूर संचार विंग रेल टेल के साथ साज़ेदारी में गूगल ने डाट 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 रेलवे सेवा की शुरुआत की ए तिर्वेंद्रम बी मुंबई सेंट्रल सी हावड़ास इस्टेशन डी कानपूर जल्दी जल्दी बताईए कहां से गूगल ने शुरू किया था बिलकुल बहुत अच्छे मुंबई सेंट्रल से रेलवे दूर संचार विंग रेलटेल के साथ साज़ेदारी में गूगल ने मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर पहली बार साज़ेनिक वाई-फाई की शुरुआत की बी इस दा राइट एंसवर नेस्ट कोश्चन 2013 में इस्टेमसेल की मदद से मानो लीबर विक्सित किया गया 2013 में इस्टेमसेल की मदद से पहला मानो लीबर विक्सित किया गया ये जापान दोरा B, सहियुक्त, राज अमेरिकिया, C, जर्मनी, D, फ्रांस, जल्दी जल्दी बताईए किसके दोरा विक्सित किया गया था, बिल्कुल बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बिल्कुल, A, जापान दोरा, 2013 में इस्टिम सिल्की मदद से पहला मानो लीबर, जा जल्दी जल्दी उतर दीजे, नॉबल पुरसकार से सम्मानित हो ये पहले भारती कौन है, बिल्कुल, बहुत अच्छे, एज दर आइटेंस, रवीन ना टेगोर जी है, नॉबल पुरसकार से सम्मानित होने वाले पहले भारती ब्यक्ति, नेश कोश्यन, निमलिकित में से क कौन सा भारत का सबसे बड़ा ग्लेसियर है, ए गंगोतरी ग्लेसियर, बी, दरंग दरंग ग्लेसियर, सफात ग्लेसियर, डी, सिया चीन ग्लेसियर, जल्दी जल्दी बताइए, भारत का सबसे बड़ा ग्लेसियर कौन सा है, बिल्कुल सही, सफात ग्लेसियर भारत का सबसे बड़ा गलेश यहा नेस कोस्चन तृक्त मंदिर कि जील के किनारे इश्थी थे जित्य आ अमरीज सर का देंस मंदील सुना होगा वंदिर की से मृत त्लप कि किनारे इस्थी थे एए अमरीज सरौवर जील बीगोर्डन जील थी D-Horikay जील, D-Sukhna जील, जल्दी जल्दी बताएं बिल्कुल बिल्कुल, A-Dar-I Tensor, अमरिस्तरोवर जील सुन मंद्रि जो है, अमरिस्तरोवर जील के किनारे, इसा हूँ नेश कोस्चिन ठोस आयोडीन का रंग होता है ठोस आयोडीन का रंग होता है A सफेद B रंग हीन C बैगनी भूरे से थोड़ा काला D लाल भूरा जल्दी जल्दी बताइए ठोस आयोडीन का रंग कैसा होता है बिल्कुल बहुत अच्छे, C is the right answer, बैंगनी भूरे से थोड़ा काला होता है, ठोस आयोडीन का रंग निम्ड में से जो अलग या विसम है उसे चुने, निम्ड में से जो अलग या विसम है उसे चुने बिल्कुल बिल्कुल बीजदा राइट एंसर सांभर जील, सांभर जील जो है सबसे अलग जील है, बाकि डल जील, बूलर जील और विम्ड जील एतिनों मीठी पाने की है, जबकि सांभर जील क्या है, खारे पानी की जील है, ओके, नेच्छ कोशियन 2016 में इस्तरों ने डाट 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 में भारती रेल्वे में डाट सेटेलाइट आधारी चेतावनी प्राली परिछन का आयोजन किया, 2016 में इस्तरों ने डाट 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 में भारती रेल्वे में डाट सेटेलाइट आधारी चेतावनी प्राली का आयोजन किया, ये ह tribunkने हैं इंडाबाद में भारती रेलयोर में सेटेलाइट आधारी चैताउनी पड़ालिका इनिकिया था करने डिवसी अंतरस्थी क्रिकेट के लिए भारती टीम के पहले कपृतान कोन थे एक दिवसी जलदी जलदी चली करें लिया गया है युनाइट्टिं गिंगडम संयुक्त्राज-अमेरिका microwave संग डी आस्ट्रेलिया जल्दी बता ये कहां से लिया गया है बिलकुल बहुत अच्छे सीजदार आइट एंस और सोबियत संग से यू ये स्सार सोबियत संग भारती सम्मिदान के मौलिक करतब सोबियत संग देश के सम्मिदान से लिये गए हैं नेस्ट कोश्चन कंप्यूटर के संबंद में डबलू डबलू का विस्तार क्या है कंप्यूटर के संबंद में डबलू डबलू का विस्तार क्या है जल्दी जल्दी बता दीजे ए वर्ड वाइड वेब बी होल वर्ड वेब सी बेव वाइड वर्ड डी वाइड वर्ड वेब जल्दी जल्दी उतर देजे, बिल्कुल बिल्कुल, एजिदा right answer, वॉर्ड वाइड बेप, अब कम्प्यूटर के संभद में, डबुर डबुबु बिस्तार का नाम है, वॉर्ड वाइड बेप, नेश्क औलज्ट कॉस्टन, ुर्षा कि नार्थकिन, बिल्कुल बहुत अच्छे, D is the right answer 14 सितंबर को, हिंदी दिवा सर्वर्स 14 सितंबर को मनाया जाता है, और अगला कोश्चन आपकर हाज का आखरी कोश्चन और बहुत ही महत्पूर कोश्चन है, प्रश्चन है, वास्को डिगामा और क्रिष्टिफस कोलंबस जब भारत की यात पर निकले थे उस समय उन्होंने एक नक्से का इस्तमाल किया था, उस नक्से को किसने बनाया था, यह, मुहमद अलिद्री, C, B, हिकेटिय, C, इृट्ट मीज, D, इनमें से कोई नहीं जलदी जलदी बता दीजिए कि ओह भो भो गलत करें भाई बहुत गल वह लुगा, ना बिलकुल नहीं, है बिलकory सतर मुहंब अलि इद्रिसी नहीं बाए था वासको डियामा और किस्पर कोलंबस जब भारत की यात्रा म booster थेते हैं तो इसका निर्मार मोहम्मद इद्रीशी जी की सबसे वड़ी विष्यस्ता थी किएनक साटा क्या करते थे उलटा बनाते थे अर्था इनका जो है नार्थ नीचे होता था साउथ उपर होता था और इस्ट जो है left side में होता था और west right side में होता था इसलिए उनके map को जब भी पढ़ा जाता था तुशे उल्टा करके पढ़ा जाता था आपको हमारी वीडियो कैसी लगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए साथ ही साथ चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेलान कर लीजिए जिससे हमारी आने वाली सभी वीडियो आपको मिलती रहें धन्यवाद